आज हम लोग उत्तर प्रदेश में राजस्व लेखपाल की posting, training, transfer and promotion के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे तथा सैलरी के बारे में थोड़ा सा आइडिया लेंगे। नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel learn with lekhpal में स्वागत है। आशा करते हैं कि आप लोग हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। मेरा नाम विकास मौर्य है और मैं रेवेन्यू डिपार्टमेंट में एज अ लेखपाल पोस्टेड हूँ। सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा सैलरी के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो जब हम लोगों ने सन 2016 में लेखपाल की नौकरी ज्वाइन की थी तो उस समय हमारी पहली सैलरी उन्नीस हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये आई थी, लेकिन अब सेवन्थ पे कमीशन लागू हो चुका है। तो जब आप लोग ज्वाइन करेंगे तो आपकी बेसिक सैलरी, एचआरए और डीए को मिलाकर लगभग आपको तेईस हज़ार से चौबीस हज़ार रुपये मिलेंगे। तो थोड़ा बहुत अब हम लेखपाल की पोस्टिंग के बारे में जान लेते हैं। तो ऐसा है, जब सन 2015-16 वाली लेखपाल की वैकेंसी आई थी वह डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आई थी। तो इसमें जिसने जिस डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई किया था उसे वहीं पर पोस्टिंग मिल गई थी। लेकिन इस बार यूपी में लगभग 8000 पदों पर लेखपाल की भर्ती की जानी है, जो कि स्टेट लेवल पर होगी। तो हो सकता है कि इस बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आप लोगों से चॉइस मांगा जाए कि आप किस ज़िले में नौकरी करना चाहेंगे, और आपके चॉइस के अकॉर्डिंग और जिस हिसाब से आपको नंबर मिले होंगे उसके अकॉर्डिंग आपको पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट अलॉट कर दी जाएगी। जब आप लोग लेखपाल की परीक्षा को पास कर लेंगे और आपके घर परिवार में बधाइयों और मिठाइयों का दौर चल रहा होगा, इसी दौरान आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी और ज्वाइनिंग के 20 से 25 दिन या फिर मैक्सिमम कह लें एक महीने बाद आपकी ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी। 2016 की बैच के पहले लेखपाल की ट्रेनिंग राजा टोडरमल सर्वेक्षण भूलेख एवं प्रशिक्षण संस्थान हरदोई में होती थी, परंतु सन 2016 में ट्रेनी लेखपालों की संख्या बहुत अधिक होने के कारण हर जिले में किसी बड़े इंटर कॉलेज या डिग्री कॉलेज में ही ट्रेनिंग का अरेंजमेंट कर दिया गया था। इस बार भी लगभग 8000 लेखपाल को ट्रेनिंग देनी होगी। तो इस बार भी यही उम्मीद है कि पहले की तरह ही हर जिले में ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाए जाएंगे। जिस तहसील में आपकी पोस्टिंग होगी वहाँ के तहसीलदार साहब ही आपके प्रिंसिपल होंगे तथा आपको ट्रेनिंग के दौरान राजस्व संहिता, जिसे रेवेन्यू कोड भी कहा जाता है, क्षेत्रमिति, mensuration, UP land records manual आदि सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। इसके साथ साथ ही आपको दाखिल खारिज एवं दुरुस्ती कागजात जैसा एक नया सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा और आपको इसके साथ साथ ही सर्वेक्षण करना यानी कि सर्वे करना, पैमाइश करना, मैप ट्रेसिंग करना आदि चीज़ें सिखाई जाएंगी। और ये सारे सब्जेक्ट आपको तहसीलदार साहब, नायब तहसीलदार साहब और कानूनगो यानी कि रेवेन्यू इंस्पेक्टर मिलकर पढ़ाएंगे। आपको हफ्ते में तीन दिन आपकी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में ट्रेनिंग क्लासेज चलेंगी और जिसकी टाइमिंग सुबह दस बजे से शाम चार बजे तक रहेगी और तीन दिन आपको अपनी पर्टिकुलर तहसील में रहकर प्रैक्टिकल वर्क सीखना होगा। संडे को आप लोगों की छुट्टी होगी।
ट्रेनिंग के दौरान अगर आपको कोई छुट्टी लेना है तो सिर्फ तहसीलदार साहब ही देंगे। ट्रेनिंग पूरे एक साल की होगी। अगर आप एक साल की ट्रेनिंग पूरा कर लेते हैं और उसके बाद उसी ट्रेनिंग के पर बेस्ड ही एग्जाम होता है जिसे आपको तीन अटैम्प्ट में पास करना होता है, और अगर वह एग्जाम आप पास कर लेते हैं तीन अटैम्प्ट मिला के तो आप फाइनली लेखपाल बन जाएंगे। अगर ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपको सर्विस से निकाल दिया जाएगा। सन 2017 तक लेखपालों का ट्रांसफ़र किसी दूसरे ज़िले में नहीं किया जाता था, लेकिन सन 2017 में प्रदेश के सभी लेखपालों ने मिलकर अपने अपने ज़िले में एक आंदोलन तथा धरना प्रदर्शन किया कि लेखपालों का ट्रांसफ़र दूसरे ज़िले में होना चाहिए। इसके फलस्वरूप बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने एक जियो पास किया, जिसके आधार पर कोई भी लेखपाल अपने पूरे सर्विस पीरियड के दौरान एक बार अपना ट्रांसफ़र अपने मंडल में करा सकता है तथा मंडल में पहुंचने के बाद वह अपना ट्रांसफ़र कमिश्नर के द्वारा अपने ज़िले में भी करा सकता है। मतलब एक मंडल से दूसरे मंडल में ट्रांसफ़र बोर्ड ऑफ रेवेन्यू करता है, एक ज़िले से दूसरे ज़िले में ट्रांसफ़र कमिश्नर साहब करते हैं और एक तहसील से दूसरे तहसील में ट्रांसफ़र डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट करते हैं, एक हल्का से दूसरे हल्का में ट्रांसफ़र एसडीएम साहब करते हैं। हल्का एक क्षेत्र होता है, जैसे एक हल्के में चार गांव आते हैं, पांच गांव आते हैं। लेखपाल का जो क्षेत्र होता है उसे हल्का के नाम से जाना जाता है। तो एक ज़िले में सॉरी एक तहसील में मैक्सिमम एक लेखपाल 10 साल तक जॉब कर सकता है। 10 साल पूरा होने के बाद डीएम के द्वारा उसका ट्रांसफ़र उसी ज़िले की किसी दूसरी तहसील में कर दिया जाता है तथा एक हलके में एक लेखपाल तीन साल तक रह सकता है और तीन साल पूरा होने के बाद उसका ट्रांसफ़र उसी तहसील के किसी दूसरे हलके में कर दिया जाता है। ये नियम है। बाकी ऐसा नहीं है कि आपका तीन साल पूरा हो गया तो आपको उस हलके से हटा दिया जाएगा या फिर आपका दस साल पूरा हो गया तो आपकी तहसील चेंज करके दूसरी तहसील कर दी जाएगी। हो सकता है ऐसा भी होता है, लेकिन यह ज़रूरी नहीं है। कभी कभी ऐसा होता है एक एक लेखपाल एक एक हलके में दस दस साल तक डटा रहता है और एक एक तहसील में ही पूरा जीवन गुजार देता है। तो यह सब सिर्फ नियम है, बाकी प्रैक्टिकल रेवेन्यू डिपार्टमेंट में इससे बहुत अलग है। आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पास करके आइए और दबा के नौकरी करिए। पहले लेखपालों का प्रमोशन होना बहुत कठिन होता था, किसी किसी का प्रमोशन हो जाता था, बाकी ज़्यादातर लोग एज अ लेखपाल ज्वाइन करते थे और लेखपाल के पद से ही रिटायर हो जाते थे। लेकिन अब पिछले कुछ सालों से प्रमोशन में तेज़ी आई है। अब तो कुछ कुछ लोग प्रमोट होकर तहसीलदार और नायब तहसीलदार के पद पर भी पहुंच जा रहे हैं। अभी तक एक कानूनगो के अंडर में पंद्रह से लेकर बीस लेखपाल होते थे, परंतु काफ़ी दिनों से लेखपाल लोगों की मांग रही है कि एक कानून के अंडर में मैक्सिमम पाँच लेखपाल ही होने चाहिए। अगर ये मांग मान ली जाती है तो समझ लीजिए कि प्रमोशन में बहुत तेज़ी आएगी। वैसे भी अब ज़्यादातर पुराने लेखपाल और कानूनगो साहबान रिटायर ही होने वाले हैं, तो अब नए बच्चों के प्रमोशन के चांसेस भी काफ़ी बढ़ रहे हैं। पूरे यूपी में लेखपाल ही एक ऐसा पद है जिससे आप प्रमोट होकर मजिस्ट्रेट यानी तहसीलदार और नायब तहसीलदार के पद तक पहुंच सकते हैं। अगर आप 24 या 25 साल की उम्र में लेखपाल बन जाते हैं तो इसकी बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि आप नायब कम से कम नायब तहसीलदार तो बन ही जाएंगे, और अगर थोड़ा सर्विस रिकॉर्ड अच्छा रहा तो आप तहसीलदार भी बन जाएंगे, और अगर बहुत बलवान किस्मत रही तो आप एसडीएम बन के भी रिटायर हो सकते हैं।
तो आप ये बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe भी करिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.